नमस्कार, आप सभी का स्वागत है और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल remake edupath. आज हम लोग जो बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा जो प्रधान शिक्षक की परीक्षा आयोजित की जानी है तो उसके d.el.ed सिलेबस के सेक्शन का दूसरा कड़ी यानी सेट नंबर दो। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं और सेट नंबर दो में आने वाले बच्चे, बचपन, उनके समाजीकरण से संबंधित प्रश्नों को देखते हैं। मैं आपको इतना आश्वस्त करता हूं कि यदि आप इस पूरे वीडियो सीरीज़ को देख जाते हैं तो d.el.ed सेक्शन में आपका कोई भी प्रश्न नहीं छूटना चाहिए। तो ये कड़ी आरंभ है और बहुत जल्दी ये कड़ी अपनी गंतव्य को पहुंचकर और परि, पूरे परिणाम को अपने सामने लेके आएगी। तो यदि अभी तक आपने इसको चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि सब्सक्राइब इसलिए करें क्योंकि बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित प्रधान शिक्षक परीक्षा की d.el.ed से संबंधित, उसके अलावा जीएस से संबंधित सारे महत्वपूर्ण वीडियो, सारे टॉपिक से महत्वपूर्ण वीडियो आपके लिए इस चैनल पे मिलेगा और आ रहा है क्रमशः दिन के अंतराल पे, डे इंटरवल सारी चीज़ें मिलेंगी। और मैं इतना आश्वस्त करता हूँ, एक रिसर्च के माध्यम से आप तक ये सारी चीज़ें लेके आ रहा हूँ, तो एक अनुभव के आधार पर कह सकता हूँ कि ये जितने भी सारे महत्वपूर्ण प्रश्न हैं इससे अलग चीज़ें नहीं आनी चाहिए। तो जल्दी जुड़िए और ये अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी इमीडिएट अभी जाके सब्सक्राइब कीजिए, तो वीडियो को देखिए। और मैं लाइक के लिए अभी नहीं कहूँगा, आप वीडियो को देखिए। यदि मेरा मेहनत आपको लगता है कि सार्थक है, उपयोगी है, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और लोगों के साथ शेयर कीजिएगा। आपका सब्सक्राइब करना, लाइक करना मेरे लिए मोटिवेशन का कार्य करेगा, तो मुझे मोटिवेट कीजिए, समर्थन कीजिए, सपोर्ट कीजिए। Thank you so much. आइए आगे बढ़ते हैं और वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं। हमारे स्क्रीन पे पहला प्रश्न है, शिक्षा युवा संतति का समाजीकरण है, यह कथन किसका है? कथन से संबंधित नहीं भी आएगा तो पंद्रह से बीस प्रश्न आने की संभावना है, पंद्रह प्रश्न तो आएंगे ही आएंगे। तो जितने भी कथन हैं उन सबको आप अपने नोटबुक पर नोट करके रखिए, उन सबको बार बार पढ़िए। वीडियो को आप अगर लगता है कि वीडियो स्लो है, वीडियो तेज है, तो आप अपने अनुसार उसका स्पीड बढ़ा के देख सकते हैं। इसको लिख के रखिए और वीडियो लंबा हो सकता है क्योंकि प्रश्नों की संख्या बड़ी है, इसलिए आप घबराएं नहीं और आराम से बैठ के वीडियो को देखें। चलिए, तो पहला प्रश्न को देखा है हमने कि शिक्षा युवा संतति का समाजीकरण है, यह कथन किसका है? इमाइल दुर्खिम, रूसो, डीबी, अरस्तु या उपरोक्त में से कोई नहीं। अगर देखा जाए तो शिक्षा युवा संतति का समाजीकरण है, यह कथन जो है इमाइल दुर्खिम का है। किसका है? इमाइल दुर्खिम का है। क्लियर है? इसको ध्यान रखना है कि शिक्षा युवा संतति का समाजीकरण है, ये दुर्खिम ने कहा था। उसके बाद दूसरा प्रश्न है, बालकों को किस प्रकार की शिक्षा दी जाए? यह एक डायनेमिक प्रश्न है। औपचारिक शिक्षा दी जाए, परंपरागत शिक्षा दी जाए, उपयुक्त दोनों प्रकार की शिक्षा दी जाए, इनमें से कोई नहीं, ये उपयुक्त में से कोई नहीं। हम इसको अलग करके लेके चलते हैं। तो बच्चों को परंपरागत शिक्षा दी जाए या आपको औपचारिक शिक्षा दी जाए। तो अगर देखा जाए तो बच्चों को आपको दोनों प्रकार की शिक्षा दी जाए, औपचारिक शिक्षा भी दी जाए और परंपरागत शिक्षा भी बच्चों को दी जानी चाहिए। क्लियर है? आइए देखते हैं तीसरा प्रश्न। और तीसरा प्रश्न क्या है? तीसरा प्रश्न है, बच्चे आकर्षण के केंद्र किस अवस्था में होते हैं? बच्चे जो है लोगों के आकर्षण के केंद्र किस अवस्था में होते हैं? शैशव काल में, बाल्यावस्था में, पूर्व किशोरावस्था में, उत्तर किशोरावस्था में या उपयुक्त में से कोई नहीं। अगर बच्चे को देखा जाए तो आकर्षण का केंद्र कब होता है? बच्चों को लोग बड़े बच्चों की तरफ कब लुभाते हैं? अगर आप अपना ध्यान और अपना अगर विवेक लगा के देखते हैं तो बच्चे जब छोटे होते हैं तो सभी सारे बच्चे उसको गोद में लेना चाहते हैं। तो अगर ये उसी का उत्तर है यहाँ शैशवावस्था। शैशवावस्था में बच्चे जो है आकर्षण का केंद्र होते हैं। चौथा प्रश्न हमारे सामने है और चौथा प्रश्न हमारे सामने वह है कि किस अवस्था को बालक का निर्माण काल कहा जाता है? किस अवस्था को बालक का निर्माण कहा जाता है? शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था या उत्तर किशोरावस्था, किसको कहा जाता है? या इनमें से कोई नहीं। अगर देखा जाए तो शैशवावस्था को बालक का निर्माण काल कहा जाता है। कब कहा जाता है? किस अवस्था को बालक का निर्माण काल कहा जाता है? तो शैशवावस्था को बालक का निर्माण काल कहा जाता है। क्लियर है? आइए देखते हैं। किशोर न्यायालय अधिनियम, किशोर न्यायालय जो अधिनियम है, चाहे किशोर न्याय अधिनियम 2015 के अनुसार भारत में बचपन की आयु क्या है? जीरो से आठ, छः से चौदह, चौदह से कम, अठारह वर्ष से कम, या उपयुक्त में से कोई नहीं। अगर किशोर न्याय अधिनियम की बात किया जाए तो इसमें अठारह वर्ष से जो कम बच्चे हैं उनको क्या कहा जाता है? बचपन की आयु माना जाता है। क्लियर है? तो किशोर न्याय अधिनियम 2015 के अनुसार 18 वर्ष से कम आयु वाले बच्चों को आपको बचपन की आयु मानी जाती है। तो क्लियर है? आपको यह ध्यान रखने की जरूरत है, पूछ देता कि किशोर न्याय अधिनियम निम्न में से किस वर्ष पारित हुआ, कौन सा अधिनियम है, तो आपको 2015, 16, 17 ऐसा दे देगा और बता देगा। क्लियर है? तो यहाँ प्रश्न था आपकी 18 वर्ष से कम आयु के बच्चों को आपको किशोर न्याय अधिनियम के अनुसार बचपन की आयु माना जाता है। क्लियर है? आइए अगला प्रश्न देखते हैं। और छठा प्रश्न, समाज का भाग है क्या? समाज डैश का भाग है, व्यक्तियों, समुदाय, नेताओं या अभिनेताओं या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो समाज किसका भाग है? व्यक्तियों का भाग है, समुदाय का भाग है, नेताओं या आपको अभिनेताओं का भाग। तो अगर देखा जाए तो समाज जो है समुदाय का भाग है। क्लियर है? समाज समुदाय का भाग है। आते हैं अगले प्रश्न को। शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 कब लागू हुआ?
एक अप्रैल 2009, एक अप्रैल 2010, तीस अप्रैल 2010 या दस अप्रैल दो हज़ार दस, दो हज़ार नौ या उपयुक्त में से कोई नहीं। अगर देखा जाए तो शिक्षा का अधिकार अधिनियम जो है आपको लागू हुआ एक अप्रैल 2010 को। कब लागू हुआ? एक अप्रैल 2010 को। आइए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है आठवां नंबर प्रश्न, और ये प्रश्न है कि बालक को जो बनना होता है वह प्रारंभिक चार से पाँच वर्षों में बन जाता है। ये किसने कहा था? फिर से ध्यान से देखिए, कथन वाले प्रश्न को आपको ध्यान से देखना है। बालक को जो बनना होता है वह प्रारंभिक चार से पाँच वर्षों में बन जाता है। किसने कहा? फ्रायड ने, वाटसन ने, वेलेंटाइन ने, स्किनर ने। किसने कहा ये? किसे आपको ये फ्रायड ने कहा था कि बालक को जो बनना है वह चार से पाँच वर्षों में उसको जो बनना है वो बन जाता है। लोग कहता भी है कि लड़का का जो बने के परी से लड़का ये में बन जाए, तो ये इसको वैसे चूंकि ये सिद्धांत है, ये सिद्धांत दिया किसने था? ये फ्रायड ने दिया था। नौवां नंबर प्रश्न है, नौ नंबर प्रश्न आपके सामने है, शैशवावस्था को सीखने का आदर्श काल किसने कहा है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। शैशवावस्था को सीखने का आदर्श काल किसने कहा है? फ्रायड ने, वाटसन ने, वेलेंटाइन ने, स्किनर ने, इनमें से कोई नहीं। तो शैशवावस्था को सीखने का आदर्श काल जो है वेलेंटाइन ने कहा है। किसने कहा है? वेलेंटाइन ने। इसको एकदम गांठ बांध के रखिए इन सारे प्रश्नों को। जो भी प्रश्न लाए जा रहे हैं अति महत्वपूर्ण प्रश्न लाए जा रहे हैं, कुछ भी नहीं लेके आया जा रहा है, ये अति महत्वपूर्ण प्रश्न लेके जा रहे हैं। और d.el.ed में ये पूछे गए प्रश्न हैं। जो भी पहले d.el.ed के जो पहले जो परीक्षाएं होती थी उसमें ऑब्जेक्टिव प्रश्न आते थे, तो ये जितने भी प्रश्न लाए जा रहे हैं ये सारे पूछे गए प्रश्न हैं, तो इसको ध्यान से देखने की जरूरत है। तो हमने जाना कि शैशवावस्था को सीखने का आदर्श काल किसने कहा, तो किसने कहा? ये वेलेंटाइन सिरोल ने कहा था। क्लियर है? आइए दसवां नंबर प्रश्न हमारे सामने है और दसवां नंबर प्रश्न हमें कहता है कि समाजीकरण वह प्रक्रिया है, समाजीकरण वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा व्यक्ति अपने सामाजिक परिवेश में समायोजन करता है तथा उस परिवेश का एक अन्य मान्य सहयोगी और क्षमतावान सदस्य बन जाता है। ये कथन को है दो बार तीन बार और समझ के इसको अंडरस्टैंडिंग से याद करना पड़ेगा। कह रहा है कि समाजीकरण वह प्रक्रिया है, वह प्रोसेस है जिसके द्वारा व्यक्ति अपने सामाजिक परिवेश में, जो उसका परिवेश है उसमें क्या करता है, वो एडजस्ट कर जाता है तथा उस परिवेश में यानी उस परिस्थिति को एक मान्य सहयोगी और क्षमतावान सदस्य बन जाता है। ये किसने कहा था? फ्रायड ने, वाटसन ने, वेलेंटाइन सिरोल ने, जेम्स ड्रेवर ने, या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो दसवां नंबर का आपको उत्तर होगा ये जेम्स ड्रेवर ने कहा था कि उसका क्या होता है कि व्यक्ति क्या होता है, उस समायोजन करता है और उसी का एक सहयोगी और मान्य क्षमतावान सदस्य बन जाता है। क्या करता है, उसके साथ वो कोलेबरेट कर जाता है। यही है जिसमें जिस समाज में जाता है वहाँ वो ढल जाता है। इसको किसने कहा था? जेम्स ड्रेवर ने कहा था। क्लियर है? आइए अगला प्रश्न देखते हैं, ग्यारह नंबर प्रश्न। और ग्यारह नंबर प्रश्न है हमारे, शारीरिक विकास व मानसिक विकास मानव के किस अवस्था में तीव्र गति से होती है? भ्रूणावस्था, बचपन, उत्तर किशोरावस्था, युवावस्था, उपरोक्त में से कोई नहीं। ये जितनी भी अवस्थाएं हैं इन्हीं अवस्थाओं का जिक्र मैंने पहले वीडियो में किया है। यदि आपने पहला वीडियो नहीं देखा है तो देख लीजिए, क्योंकि वो शुरुआती और इंडक्शन वीडियो है, उसमें बचपन से मैंने परिचित कराया है आपको। अब यहाँ समाजीकरण शुरू हो रहा है। जो भी यूनिट एक आपको प्रधान शिक्षक के लिए, उसमें जो सिलेबस में जो चीज़ें दी गई हैं वो मैं आपके लिए लेके जा रहा हूँ। मैं आपको बार बार कहता हूँ ये सारे प्रश्न पूछे गए प्रश्न हैं। d.el.ed में पहले ऑब्जेक्टिव प्रश्न हुआ करते थे, उन्हीं सारे प्रश्नों का ये संग्रह है। तो हम पहले अगर देखते हैं, इस प्रश्न पे नज़र डालते हैं तो शारीरिक विकास, मानसिक विकास मानव के किस अवस्था में तीव्र गति में होते हैं? तो अगर इन सारे ऑप्शन पे ध्यान दें तो होगा आपको बचपन में। बचपन में सबसे तीव्र गति से होते हैं। क्लियर है? आइए देखते हैं, अगर ये ऑप्शन रहे तो जापान में बच्चे को क्या कहा जाता है? बेबी, इन्फेंट, आकाचान, बबुआ या उपरोक्त में से कोई नहीं। जापान में बच्चे को क्या कहा जाता है? जापान में बच्चे को आकाचान कहा जाता है। तो आकाचान ये कहा क्यों जाता है? क्योंकि जन्म के समय बच्चे का रंग जो होता है, वो बच्चे का रंग जो होता है लाल होता है जापान में। वो क्या होता है? बच्चे का रंग लाल होता है। सभी जगह बच्चों का रंग लाल होता है। और जापान में आका का अर्थ जो है, आका का जो अर्थ होता है, आका का अर्थ क्या होता है? आका का अर्थ लाल होता है। हम सभी जानते हैं बच्चों का रंग जन्म के समय कैसा होता है? लाल है। और चांद का अर्थ मतलब होता है बच्चा, इसका मतलब होता है बच्चा। तो यही क्लियर हो गया कि आका चांद का मतलब होता है लाल बच्चा। क्लियर है? बच्चे चूंकि जब जन्म होते हैं तो वो लाल की अवस्था में होते हैं, बाद में सांवरे गोरे हुए होते रहते हैं। तो जापान में बच्चों को क्या कहा जाता है? बच्चों को आकाचान कहा जाता है। क्लियर है? आइए आगे देखते हैं तेरहवां नंबर प्रश्न। और तेरहवां नंबर प्रश्न क्या कह रहा है हमसे? किस मनोवैज्ञानिक ने बच्चों को बचपन को, किस मनोवैज्ञानिक ने बचपन को जीवन का अनोखा काल कहा है? शानदार प्रश्न है। क्रोल एवं ब्रूस ने, फ्रायड ने, वाटसन ने, स्किनर ने, या उपरोक्त में से कोई नहीं। किस मनोवैज्ञानिक ने बचपन को जीवन का अनोखा काल कहा है? शानदार प्रश्न, छपने वाले प्रश्न। बचपन को सीधा सीधा यह प्रश्न छप सकता है। तो अगर इसका उत्तर देखा जाए तो कोल और ब्रूस ने, क्रोल और ब्रूस ने जीवन, बचपन को जीवन का अनोखा काल कहा है इस मनोवैज्ञानिक ने, क्योंकि सारे मनोवैज्ञानिक हैं लेकिन सबके अपने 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 कथन हैं। आप अच्छा अच्छा होगा कि सारे एक एक जगह एक एक मनोवैज्ञानिक का नाम लिख के उनके आप कथन लिख लीजिएगा, उससे याद करने में आपको सहूलियत होगी। तो क्रोल और ब्रूस ने कहा था कि बचपन जो है जीवन का अनोखा काल है। आइए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है हमारे पास चौदहवां नंबर। चौदहवां नंबर प्रश्न क्या कहता है? समाजीकरण से संबंधित है, ये समाजीकरण से है। आइए समाजीकरण को देखते हैं। समाजीकरण का अर्थ है क्या है? समाजीकरण का क्या अर्थ है? समायो, समाज में समायोजित होना, सामाजिक मानदंडों का कठोर रूप से पालन करना, सामाजिक मानदंडों के विरुद्ध विद्रोह करना और सामाजिक विविधता को समझना। उपयुक्त में से कोई नहीं। क्या होगा? साफ शब्दों में अगर समाजीकरण को आपने थोड़ा सा भी पढ़ा होगा तो समाजीकरण का अर्थ होता है समाज में समायोजित हो जाना। समाजीकरण का मतलब होता है समाज में समायोजित हो जाना, माने समाज में ढल जाना। जिस समाज में गए उसी में एडजस्ट हो गए, उस समाज के अनुसार हो गए, वही का मतलब है कि समाजकरण का मतलब होता है आपको समाज में समायोजित हो जाना। क्लियर है? आइए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न पंद्रहवां नंबर प्रश्न है, बाल्यावस्था को प्रतिद्वंदात्मक समाजीकरण का काल किसने कहा है? ध्यान रखने की जरूरत है कि यहाँ कह रहा है प्रतिद्वंदात्मक समाजीकरण किसको? बाल्यावस्था को। तो बाल्यावस्था को प्रतिद्वंदात्मक समाजीकरण का काल किसने कहा है? क्रोल एवं ब्रूस ने, फ्रायड ने, किलपैट्रिक ने, स्किनर ने, या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो अगर देखा जाए बाल्यावस्था को प्रति प्रतिद्वंदात्मक समाजीकरण का काल जो है आपको किलपैट्रिक ने कहा है। किसने कहा है? किलपैट्रिक ने कहा है कि बाल्यावस्था जो है वो प्रतिद्वंदात्मक समाजीकरण होता है बाल्य बाल्यावस्था में। क्लियर है? उसी का काल वो होता है, उसी का समय होता है। सोलह नंबर प्रश्न, सोलह नंबर प्रश्न है आपका, बच्चा अपने समाज के संस्कृति एवं सभ्यता को किसके माध्यम से आसानी से सीखता है? बच्चा जो है अपने समाज की संस्कृति और सभ्यता किसके माध्यम से, कौन ऐसा माध्यम है जिससे बच्चा जो है समाज में जो संस्कृति है, जो कल्चर है और जो सभ्यता है उसको किस तरीके से डिसिप्लिन है, उसको किस तरीके से देखता है, किस तरीके से सीखता है? व्यवहार से सीखता है, व्यवस्था से सीखता है, खेल से, डर से यानी भय से, या उपरोक्त में से कोई नहीं। अगर देखा जाए तो बच्चा जो है समाज में जो सभ्यता और संस्कृति है उसको जो सीखता है वो खेल से सीखता है। किस चीज़ से खेलता है? आपको खेल से सीखता है। ठीक है, आइए अगला प्रश्न देखते हैं। और अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न हमारे पास है, मोरलैंड और लेविन के समाजीकरण की प्रक्रिया के पांच चरणों को क्रम अनुसार बताएं। अब यहाँ यह देखने की जरूरत है कि कौन सा क्रम पहले आता है। क्लियर है? अगर यहाँ देखा जाए, पूछ रहा है किसका क्रम है, ये मोरलैंड और लेविन के समाजीकरण की का प्रोसेस है। तो पहले अगर सबसे पहले देखा जाए तो सबसे पहले आता है अन्वेषण, सबसे पहले आता है अन्वेषण, उसके बाद आता है आपको, उसके बाद आता है समाजीकरण, अन्वेषण क्या होता है? इन्वेंशन होता है, किसी चीज़ पर रिवर्स रिसर्च कीजिएगा तभी ना। उसके बाद आता है आपका समाजीकरण, समाजीकरण के बाद आता है आपका अनुरक्षण, समाजीकरण के बाद आता है आपका अनुरक्षण, उसके बाद बी हो गया, उसके बाद सी हो गया, उसके बाद आता है आपका पुनः समाजीकरण, उसके बाद क्या आता है? पुनः समाजीकरण, ठीक है, ये हो गया। और उसके बाद लास्ट में क्या है? अनुस्मरण, ठीक है। पहले रिसर्च किया, क्लियर है, उसके बाद उसका सोशलाइजेशन जो है वो देखा, उसके बाद अनुरक्षण किया, उसके बाद क्या हुआ? पुनः समाजीकरण, और उसके बाद क्या आपको अनुस्मरण। तो मोर मोरलैंड और लेविन के समाजीकरण की जो प्रक्रिया है इन्हीं चरणों से होकर गुजरती है और यही उनका चरण है। तो अगर इसको देखा जाए तो यहाँ आपको उत्तर जो दिख रहा है सटीक, ये बैठ रहा है आपको तीसरा, T B C E A। याद रखने की जरूरत है। पहले आपको अन्वेषण है, उसके बाद आपका समाजीकरण है, उसके बाद आपका अनुरक्षण है, उसके बाद आपका पुनः समाजीकरण है, उसके बाद आपका अनुस्मरण है। देखिएगा कहीं ना कहीं माइक्रो टीचिंग की तरह दिख रहा है ये। आइए आगे देखते हैं। जब माइक्रो टीचिंग हम पढ़ेंगे आगे तो देखिएगा उसी तरह से पहले जांच किया, फिर किया, फिर उसको जांच किया, वही वाला मामला है। चलिए आगे देखते हैं अठारहवां नंबर प्रश्न। और अठारहवां नंबर प्रश्न क्या कहता है हमारे सामने? अठारहवां नंबर प्रश्न है, समाजीकरण सही समाजीकरण सहयोग करने वाले व्यक्तियों में हम की भावना का विकास करता है। कौन? समाजीकरण सहयोग करने वाले व्यक्ति में क्या? हम की भावना का विकास करता है और उनमें एक साथ क्षमता का विकास करता है। क्लियर है? उनमें क्या करता है? एक साथ क्षमता का विकास करता है। ये किसने कहा है? सबसे पहले इसको हम से याद कर लीजिए कि समाजीकरण सहयोग करने वाले व्यक्तियों में क्या करता है? हम का विकास करता है। किसने कहा था? रॉस ने, फ्रॉड फ्रायड ने, किलपैट्रिक ने, रॉल्फ लिटल ने, उपरोक्त में से कोई नहीं या आपको एक से अधिक। तो अगर यहाँ देखा जाए समाजीकरण सहयोग करने वाले व्यक्तियों में हम की भावना का विकास करता है, इसको कहा किसने? इसको कहा था आपको रॉस ने। किसने कहा था? रॉस ने। आइए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है कि शिक्षा के अधिकार अधिनियम 2009 के अनुसार किस उम्र वर्ग के बच्चों को मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान किया गया है? किया गया है ना हमारे संविधान में इस चीज़ की इक्कीस क में इस चीज़ का जिक्र किया गया है। तो यहाँ वही है, यहाँ कह रहा है कि किस उम्र के वर्ग मैंने कौना एज के, किस एज के क्लास के, यानी किस उम्र वर्ग में, जन्म से लेकर आठ वर्ष, जन्म से छः वर्ष, छः से चौदह, छः से अठारह। तो अगर देखा जाए इक्कीस क की चर्चा की जाए, इक्कीस ए की, तो उसमें देखा जाएगा और हम सबको पता है, अगर हम शिक्षक हैं तो हमको पता है कि छः वर्ष से लेकर चौदह वर्ष के बच्चों को शिक्षा अधिकार अधिनियम 2009 के अनुसार मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान किया गया है। क्लियर है? छः से लेके आपको चौदह वर्ष के बच्चों को। आइए आगे देखते हैं और अगला प्रश्न क्या है। बीसवां नंबर प्रश्न हमारे सामने है, समाजीकरण परिवर्तन का संबंध है, समाजीकरण परिवर्तन का संबंध है गुणात्मकता से, मात्रात्मक से, संख्यात्मक से, उपरोक्त में से कोई नहीं और उपरोक्त में से एक से अधिक। क्लियर है, उपरोक्त सभी है इसमें भी। देखिए सामाजिक परिवर्तन जो है इसका संबंध किससे है? आपका गुणात्मकता से है। इसका संबंध किससे है? गुणात्मकता से है, यानी क्वालिटी से है। क्लियर है। सामाजिक परिवर्तन का संबंध आपको किसी से है? सामाजिक परिवर्तन का जो संबंध है आपको सोशल चेंज का जो रिलेशन है वो किससे है? क्वालिटी से है, यानी गुणात्मकता से है। क्लियर है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। इक्कीस नंबर प्रश्न क्या है हमारे सामने। इक्कीस नंबर प्रश्न हमारे पास सामने है कि समाजीकरण के संबंध में कौन सा विचार असत्य है। यहाँ कहा जा रहा है कि असत्य की बात हो रही है, तो कौन सा विचार असत्य है, किसके बारे में? समाजीकरण के बारे में। अब देखिए पहला ऑप्शन देखिए, पालने के तरीके का प्रभाव बच्चों के समाजीकरण पर, ये कह रहा है नहीं पड़ता है। क्लियर है। समाजीकरण का कार्य समाज में रहकर संभव, यह सही प्रतीत होता है और ये सही है भी। समाजीकरण के प्रमुख अभिकर्ता माता पिता, विद्यालय, समवयस्क समूह, धार्मिक संस्थाएं, जनसंचार माध्यम है। हाँ, ये ये भी सही है। संस्कृति का हस्तांतरण भी समाजीकरण की प्रक्रिया के द्वारा ही होता है, बिल्कुल होता है। कल्चर जो ट्रांसफॉर्मेशन होता है ये किसके द्वारा होता है? सोशलिज्म के द्वारा होता है। अब देखिए उपरोक्त में से कोई नहीं और उपरोक्त में से एक से अधिक। अगर देखा जाए तो ये तीनों जो है समाजीकरण के अंतर्गत होता है। यहाँ कह रहा है कि पालने के तरीके का प्रभाव बच्चों के समाजीकरण पर नहीं पड़ता है, जबकि क्या होता है? पड़ता है। यहाँ इसने नहीं लगाया है, इस प्रश्न में नहीं लगा हुआ है, तो इसका, इस प्रश्न का उत्तर क्या है कि इसमें से यही कथन जो है असत्य है और यही इसका उत्तर है। यानी बच्चों के को जो पाला जाता है उसके समाजीकरण पर इसका प्रभाव पड़ता है। क्लियर है। चलिए इक्कीस नंबर प्रश्न हमने देखा। अब देखते हैं हम बाईस नंबर प्रश्न। बाईस नंबर प्रश्न जो हमारे सामने है और प्रश्न है ये, शिक्षा सांस्कृतिक परिवर्तन लाती है। संस्कृति का हस्तांतरण करके, परिमार्जन करके, चयन करके, उपयुक्त सभी, एक से अधिक या कोई नहीं। तो अगर देखा जाए तो शिक्षा सांस्कृतिक परिवर्तन परिवर्तन कैसे लाती है? ये परिमार्जन के द्वारा शिक्षा सांस्कृतिक परिवर्तन लाती है। क्लियर है? ये किसके द्वारा लाती है? परिमार्जन के द्वारा। क्लियर है? चलिए आइए देखते हैं तेईसवां नंबर प्रश्न। फैमिली शब्द की उत्पत्ति किस शब्द से हुई है? अब किस शब्द से हुई है? फैमुलस से हुई है, फैमिली से हुई है, फेम से हुई है, फैमिलीज से हुई है, उपरोक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। अगर देखा जाए तो फैमिली शब्द की जो उत्पत्ति है वह फैमिला शब्द से हुई है। क्लियर है? ये ऑप्शन इसका सटीक है। चाहिए चौबीस नंबर प्रश्न देखते हैं। और चौबीस नंबर प्रश्न क्या है? परिवार के कार्य क्या है? शारीरिक विकास, मानसिक विकास, संवेगात्मक विकास, उपयुक्त सभी, एक से अधिक या कोई नहीं। तो परिवार का अगर कार्य देखा जाए तो परिवार का कार्य है शारीरिक विकास भी, मानसिक विकास भी, संवेगात्मक विकास भी, यानी इसका उत्तर हो जाएगा उपयुक्त सभी। ये सारे परिवार के कार्य होते हैं और बच्चों के ये सारे विकास परिवार में होते हैं। क्लियर है? आइए आप देखते हैं आपको पच्चीसवां नंबर प्रश्न। और पच्चीसवां नंबर क्या कहता है? किसी बालक के समाजीकरण में धर्म का महत्व है। आदर्शों में, संस्कार में, अनुकरण में, उपरोक्त सभी में, उपरोक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो अगर देखा जाए तो बालक में जो धर्म है वो उसके समाजीकरण में क्या महत्वपूर्ण रोल निभाता है? उसके आदर्शों में भी उसका रोल निभाता है, उसके संस्कार में भी रोल निभाता है, उसके अनुकरण में भी, ये सब धर्म से आता है। तो यानी इसका उत्तर देखा जाए तो डी होगा, यानी किसी भी बालक के समाजीकरण में धर्म का इन सारे चीज़ों में महत्वपूर्ण योगदान होता है। क्लियर है? चलिए आइए आगे देखते हैं। यदि आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो आप लाइक जरूर कीजिएगा और लोगों के साथ शेयर कीजिए कि एक शिक्षक है जो आपके लिए और हमारे लिए इतना मेहनत कर रहे हैं, तो जरूर देखिए। आइए देखते हैं और प्रश्न देखते हैं। छब्बीस नंबर प्रश्न, सीखने का प्रथम स्थान है कहाँ भाई? सीखने का प्रथम स्थान कहाँ है? समाज है, विद्यालय है, परिवार है, समुदाय है, उपरोक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो सीखने का जो सबसे पहला स्थान इनमें से है तो वो क्या है? वो है आपका परिवार। कौन सा है? परिवार सीखने का पहला स्थान है। क्लियर है? आइए देखते हैं सत्ताईसवां नंबर प्रश्न। और सत्ताईसवां नंबर प्रश्न क्या कहता है हमारे लिए? बचपन की प्रमुख विशेषता क्या है? भाषा शैली उत्पन्न होना, सोचने समझने की बौद्धिक क्षमता का विकास, भावनात्मक विकास, शारीरिक और मानसिक विकास तीव्र गति से होना, उपरोक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। अगर यहाँ देखा जाए तो बचपन की प्रमुख विशेषता क्या है? बचपन की प्रमुख विशेषता जो है आपको अगर देखा जाए तो एक से इसमें से अधिक है। कैसे? भाषा शैली की भी का भी विकास होता है, आपको सोचने समझने की भी आपके क्षमता का विकास होता है, भावनात्मक विकास भी होता है, शारीरिक और मानसिक विकास भी तीव्र गति से होता है बचपन में। यानी ये सारे के सारे आपको सही और सटीक उत्तर है। यानी यहाँ उत्तर क्या हो जाएगा? ई हो जाएगा। क्लियर है? ध्यान रखिएगा, भाषा शैली विकास होता है, सोचने समझने का यानी बौद्धिक क्षमता का भी विकास होता है, भावनात्मक विकास भी हो जाता है, शारीरिक और मानसिक विकास भी तीव्र गति से होता है। बाल्यावस्था में तीव्र से होता है, उत्तर बाल्यावस्था में कम हो जाता है और किशोरावस्था में बड़े शानदार ढंग से होता है। बचपन की सारी बातें और बच्चों के विकास से संबंधित पहले वीडियो में जिक्र है, इसलिए यहाँ इसको दोबारा मैं जिक्र नहीं कर रहा हूँ। आइए देखते हैं अट्ठाईसवां नंबर प्रश्न। अट्ठाईसवां नंबर प्रश्न क्या कर रहा है? समाजीकरण की प्रक्रिया में निम्न में से किन तत्वों को प्राप्त किया जाता है? पूछ क्या रहा है, समाजीकरण जब होता है इसके प्रोसेस में निम्न से किन तत्वों को प्राप्त किया जाता है जिन्हें समाज में महत्व दिया जाता है। समाजीकरण में हम क्या प्राप्त करते हैं? मानकों को, विश्वासों को, मूल्यों को, उपरोक्त सभी या इनमें से कोई नहीं या एक से अधिक। तो समाजीकरण में हम जो मानकों को भी प्राप्त करते हैं, स्टैंडर्ड को प्राप्त करते हैं, बिलीफ सिस्टम को प्राप्त करते हैं, वैल्यूज़ को प्राप्त करते हैं, यानी इन सब चीज़ों को प्राप्त करते हैं, यानी उपरोक्त इसका सभी। समाजीकरण में हम समाज से यही सारी चीज़ों को प्राप्त करते हैं। क्या स्टैंडर्ड है, बिलीफ सिस्टम क्या है हमारा, वैल्यूज़ क्या है, ये सारी चीज़ों को हम समाजीकरण के प्रोसेस में प्राप्त करते हैं। क्लियर है? आइए हम देखते हैं अगला प्रश्न, उनतीस नंबर प्रश्न। उनतीस नंबर प्रश्न क्या है? समाजीकरण की प्रक्रिया में उनतीस नंबर प्रश्न में है, समाजीकरण की प्रक्रिया में अनुकरण को उपयोगी और विकासात्मक बनाने के लिए आवश्यक तथ्य क्या है? समाजीकरण का जो प्रोसेस है उसमें अनुकरण जो होता है, किसी चीज़ का अनुकरण करना, उसको देखना, कॉपी मारना को उपयोगी और विकासात्मक बनाने के लिए आवश्यक तत्व क्या है? ये अनुकरण को जो उपयोगी और विकासात्मक बनाने के लिए कौन सा उपयोगी तत्व है इसमें? गांव और शहर, देश और राजनीति, परिवार पड़ोस, परिवहन एवं संचार, या उपरोक्त में से कोई नहीं या इनमें से एक से अधिक। अगर इसमें देखा जाए तो परिवार और जो पड़ोस है ये समाजीकरण की प्रक्रिया में अनुकरण को उपयोगी और विकासात्मक बनाने में एक महत्वपूर्ण योगदान देता है। और यह तत्व जो है आपको क्या है, एक महत्वपूर्ण पार्ट निभाता है, महत्वपूर्ण योगदान करता है। क्या है? परिवार और पड़ोस आपका। ये समाजीकरण का जो है ना प्राथमिक और द्वितीयक तत्व है। क्लियर है? आइए आगे देखते हैं। और आपका तीसरा नंबर प्रश्न है हमारे सामने। आइए देखते हैं तीसरा नंबर प्रश्न। तीसरा नंबर प्रश्न है हमारे सामने, समाजीकरण अधिगम की एक प्रक्रिया है। क्लियर है? समाजीकरण सीखने की एक प्रक्रिया है जो अध्यता यानी सीखने वाले को सामाजिक भूमिकाओं के निर्वहन के योग्य बनाती है। यह कथन किसका है? इस कथन को देखा जाए, समाजीकरण अधिगम की एक प्रक्रिया है। इसी लाइन से आप याद कर सकते हैं कि समाजीकरण अधिगम की एक प्रक्रिया है। अगला याद भी नहीं रहे तो आगे याद हो जाएगा। समाजीकरण अधिगम की एक प्रक्रिया है जो अध्यता को सामाजिक भूमिकाओं के निर्वहन के योग्य बनाती है। क्लियर है कि समाजीकरण सीखने की प्रक्रिया है जो सामाजिक जो आपका रोल है उसके निर्वहन के लिए आपको क्या बनाता है, आपको कैपेबल बनाती है। यह कहा किसने? हॉर्लॉक ने, एरिक्सन ने, क्रो एंड क्रो ने, हैरी एंड जॉनसन ने, और उपरोक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इसमें से जो सटीक अगर इसमें से उत्तर देखा जाए तो तीसरा का हो जाएगा डी, क्रो एंड क्रो ने आपको है, हैरी एंड जॉनसन ने, क्रो एंड को कह रहा हूँ, हैरी एंड जॉनसन ने बताया कि आपको समाजीकरण अधिगम की एक प्रक्रिया है जिसके द्वारा क्या होता है, सामाजिक जो सोशल रोल होता है आपको उसके निर्वहन के लिए क्या करता है, आपको तैयार करता है, आपको योग्य बनाता है। ये हैरी एंड जॉनसन ने कहा था। क्लियर? चलिए आइए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है हमारे सामने इकतीस नंबर, कौन सी संस्थाएं बच्चे और बचपन को गढ़ती है? देखिए, माता पिता, परिवार और समुदाय, समुदाय व मीडिया, विद्यालय, उपरोक्त में से कोई नहीं है, एक से अधिक। तो कौन सी संस्था इसमें से अगर देखा जाए तो वो आपको बचपन को गढ़ती है। तो यहाँ देखा जाए कि माता और पिता, परिवार और समुदाय, समुदाय और मीडिया और विद्यालय, ये सारे के सारे अगर आपको देखा जाए तो ये सारे बच्चे और बचपन को गढ़ते हैं। आप कहिएगा मीडिया, मीडिया का तो बहुत योगदान है आज के टाइम में, मीडिया का बहुत योगदान है, टीवी का योगदान है, मोबाइल का योगदान है, ये भी आपके बचपन को गढ़ रहा है आज के समय में। कुछ तो नकारात्मक प्रभाव भी डालते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं प्रभावित तो कर रहा है ना, तो यही कह रहा है। तो अगर उत्तर यहाँ देखा जाए तो ई इसका उत्तर आपको होगा। आइए बत्तीस नंबर प्रश्न को देखते हैं। और बत्तीस नंबर प्रश्न क्या कहता है, जीवन शैली के स्वरूप को प्रस्तुत करने का कार्य कौन करती है? जीवन शैली के स्वरूप को प्रस्तुत करने का कार्य कौन करती है? समाज, संस्कृति, अर्थव्यवस्था, राजनीति, उपरोक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। अगर जीवन शैली या लाइफ स्टाइल को जो के स्वरूप को प्रस्तुत कौन करता है? समाज, संस्कृति, अर्थव्यवस्था। अगर देखा जाए तो इसका उत्तर आपको हो जाएगा संस्कृति। ये संस्कृति जो है आपका जीवन शैली के स्वरूप को प्रस्तुत करने का कार्य करती है। कौन? आपका जो संस्कृति जो है, आपकी संस्कृति जो है, यह आपकी जीवन शैली, आपका जीवन शैली कैसा है लोग कहता नहीं है, एक संस्कार है संस्कृति के देख के लगता है एक जीवन शैली कैसन बा। क्लियर है? तो इसका मतलब है कि संस्कृति जो है ना, संस्कारे बतावेला जी जौन आदमी के अथी कहेंगे बा, रोहत कहेंगे बा, बोलत कहेंगे बा। तो सीधी सी बात है कि जीवन शैली जो है आपके स्वरूप को प्रस्तुत करने का एक बहुत बड़ा माध्यम है। निम्न में से बताया गया है, इन निम्नलिखित में से, और मूल रूप से भी वही होता है अगर देखा जाए। आइए देखते हैं तैंतीस नंबर प्रश्न। तैंतीस नंबर प्रश्न हमारा क्या कहता है, बालक के समाजीकरण की प्रक्रिया कब प्रारंभ होती है? बहुत ही शानदार प्रश्न, यह प्रश्न छप गया समझिए। जन्म से, जन्म से तीन साल बाद, बाल्यावस्था से, किशोरावस्था से, उपरोक्त में से कोई नहीं है, एक से अधिक। तो तैंतीस नंबर में अगर देखा जाए तो आपको जन्म से ही बच्चे का समाजीकरण आरंभ हो जाता है। बच्चे का समाजीकरण कब से आरंभ हो जाता है? जन्म से ही आरंभ हो जाता है। चौंतीस नंबर प्रश्न है कि आप अपनी कक्षा के बालकों में, यदि आप शिक्षक हैं तो आप अपनी कक्षा के बालकों में समाजीकरण की प्रक्रिया को तेज करना चाहते हैं, इस हेतु निम्न में से आप क्या करेंगे? अगर मान लीजिए आपके बच्चों वर्ग के बच्चे हैं, विद्यालय के बच्चे हैं, उसमें आप समाजीकरण लाना चाहते हैं, तो निम्न में से जो चार पांच चीज़ें, तीन चार चीज़ें दी गई हैं, उसमें से आप क्या करेंगे? तो आइए देखते हैं। बालकों में सामाजिक आदर्श स्थापित करेंगे, बालकों को स्कूल की परंपराओं से परिचित कराएंगे, और बालकों को समाज में प्रचलित मान्यताओं के विषय में जानकारी देंगे। उपरोक्त में से सही सभी, उपरोक्त सभी उपरोक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। अब देखिए कुछ लोग कह रहे हैं कि उपरोक्त सभी भी देते हैं और यह भी देते हैं। देखिए अगर मान लीजिए दो होता तब यहाँ लगता, अगर तीनों हो जाएगा तब क्या कंडीशन में लगेगा, डी लगेगा। इसलिए उपरोक्त सभी की भी बात की जाती है प्रश्न में। तो अगर यहाँ देखा जाए तो उपरोक्त सभी जो है इसका सटीक उत्तर हो जाएगा, यानी बालकों में सामाजिक आदर्श स्थापित भी करेंगे, जो स्कूल की परंपरा जो है उससे भी परिचित कराएंगे, और जो समाज की जो प्रचलित मान्यताएं हैं उसकी भी जानकारी हम बच्चों को देंगे ताकि उनमें समाजीकरण डेवलप हो सके। आइए देखते हैं पैंतीसवां नंबर प्रश्न, और पैंतीसवां नंबर प्रश्न क्या कहता है, निम्न में से कौन समाजीकरण को प्रभावित करने का कारक नहीं है। यह क्या कर रहा है, पूछ रहा है कि नहीं है। वंशानुक्रम, परिवार, विद्यालय, पड़ोस, उपरोक्त में से कोई नहीं है, उपरोक्त में से एक से अधिक। अब देखा जाए, यहाँ देखा जाए कि कौन सा कारक नहीं है, तो भाई अगर यहाँ देखें तो वंशानुक्रम भी समाजीकरण को प्रभावित करता है, परिवार भी करता है, विद्यालय भी करता है, पड़ोस भी करता है, यानी उपरोक्त में से कोई नहीं ऐसा, इसमें से कोई ऐसा नहीं है जो प्रभावित नहीं करता है, सारे के सारे प्रभावित करते हैं। क्लियर है। आइए देखते हैं छत्तीस नंबर प्रश्न। छत्तीस नंबर प्रश्न क्या कहता है, निम्न में से कौन समाजीकरण का द्वितीय द्वितीय कारक है। अब आ गया है यहाँ द्वितीय और प्रथम कारक में, तो जानेंगे कि यह द्वितीय और प्रथम कारक कौन होता है। आइए देख, देखते हैं। द्वितीय कारक विद्यालय, परिवार, पड़ोस, समुदाय, उपरोक्त में से कोई नहीं है, उपरोक्त में से एक से अधिक। तो यहाँ देखा जाए तो निम्न में से द्वितीय कारक नहीं है, यानी प्राथमिक कारक है। तो प्राथमिक कारक आपका परिवार होता है, और प्राथमिक क्या और क्या होता है, मित्र मंडली भी होता है। बच्चे का जो मित्र मंडली होता है, संहतिया सब होता है, साथी होता है, वो बच्चों का क्या होता है, प्राथमिक कारक होता है, यानी बच्चों के समाजीकरण का प्राथमिक कारक होता है। तो यहाँ द्वितीय कारक नहीं है, कौन, परिवार। विद्यालय भी द्वितीय कारक है, पड़ोस भी है और समुदाय भी है। यह एक परिवार जो है द्वितीय कारक नहीं है। तो यहाँ प्रश्न एक और बन के आ गया कि परिवार समाजीकरण का कौन सा कारक है, प्राथमिक कारक, द्वितीय कारक या कोई कारक नहीं। तो आप कहेंगे क्या, प्राथमिक कारक है परिवार। क्लियर है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न हम, इनमें से कौन समाजीकरण के द्वितीय कारक है। सैंतीस नंबर प्रश्न क्या कह रहा है, इनमें से कौन सा द्वितीय कारक है, विद्यालय, परिवार, पड़ोस, समुदाय, उपरोक्त में से कोई नहीं है, उपरोक्त में से एक से अधिक। अगर देखा जाए तो यहाँ अगर विद्यालय, परिवार, पड़ोस और समुदाय ये कहा जाए तो उत्तर आपका ई बनेगा। ई कैसे बनेगा, समाजीकरण के द्वितीय कारक है, ये कह रहा है कि एक से अधिक, एक से अधिक कैसे, केवल परिवार को छोड़ दिया जाए तो सारे के सारे आपको द्वितीय कारक है। ये कौन से, यानी यही आपका समझ में उत्तर आ गया ना, एक से अधिक यहाँ है, विद्यालय भी है, पड़ोस भी है और समुदाय भी है, केवल एक आपका यहाँ परिवार ही एक है ऐसा एक ही जो द्वितीय कारक नहीं है। ये क्या है? ये आपका प्राथमिक कारक है। ये क्या है? आपका प्राथमिक कारक है। ये और तीनों के तीनों ये क्या है? ये तीनों के तीनों आपको द्वितीय कारक है। क्लियर है? तो इसका उत्तर आपका क्या हो जाएगा? ई हो जाएगा। आइए देखते हैं अड़तीस नंबर प्रश्न। अड़तीस नंबर प्रश्न क्या कहता है? संस्कृति सीखे हुए व्यवहारों तथा उनके परिणामों का वह समग्र रूप है। कौन? संस्कृति। जो सीखा हुआ व्यवहार है उसके परिणामों का समग्र रूप है जिसके निर्माणकारी तत्व किसी विशिष्ट समाज के सदस्यों द्वारा प्रयुक्त और संचालित होती है। ये कथन है किसका? क्रोल एंड ब्रूस का, फ्रायड का, किलपैट्रिक का, रॉल्फ लिटन का, उपरोक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। अगर यहाँ देखा जाए तो यह कथन है आपको रॉल्फ लीटन का। किसका है? रॉल्फ लीटन का। इन्होंने ही कहा है, रॉल्फ लीटन ने ही कहा है कि संस्कृति सीखे हुए व्यवहार और उनके परिवान परिणामों का समग्र रूप है। जो भी हम सीखते हैं समाज से और उसका जो परिणाम निकलता है उसका क्या होता है? एक समग्र रूप है। कौन? संस्कृति। क्लियर है? और ये कहा किसने? रॉल्फ एंड लीटन ने। इसको समझ के ही याद करना पड़ेगा। मैंने बहुत कथन तो बहुत सारे हैं लेकिन उसमें से वही लाया हूँ जो पूछे जाते हैं और पूछे गए हैं। ये सारे के सारे प्रश्न पूछे गए हैं। उनचालीस नंबर प्रश्न है, समाजीकरण की किस अवस्था में बच्चों में जिज्ञासा की प्रवृत्ति उच्च पाई जाती है? तो समाजीकरण की किस अवस्था में किसकी जिज्ञासा की प्रवृत्ति हाई लेवल पे होती है? शैशवावस्था, प्रारंभिक बाल्यावस्था, उत्तर बाल्यावस्था, किशोरावस्था, उपरोक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। अगर देखा जाए तो समाजीकरण में बच्चों में जिज्ञासा जो है आपको प्रारंभिक बाल्यावस्था में जिज्ञासा सबसे ज़्यादा होता है। कहाँ होता है? प्रारंभिक बाल्यावस्था में जिज्ञासा बड़ी होता है किसी चीज़ को जानने का। किस चीज़ में जिज्ञासा आपको प्रारंभिक काल में होता है। आइए देखते हैं चालीसवां नंबर प्रश्न, संभवतः ये आज का अंतिम प्रश्न होगा। समाज की किस अवस्था में, सामाजिकरण की किस अवस्था में बालकों में समकक्ष मित्रों एवं समूहों के साथ समायोजन करने की प्रवृत्ति का विकास होता है। अब समाजिकरण है, इसको समाजीकरण हम इसको हम लिख देंगे क्योंकि टाइपिंग मिस्टेक यहाँ हुआ है। प्रयास करता हूँ कि टाइपिंग मिस्टेक ना हो, लेकिन दिक्कत हो जाती है। क्लियर क्लियर है? आइए देखते हैं इसको। समाजीकरण की किस अवस्था में बालकों में समकक्ष मित्रों एवं समूहों के साथ समायोजन करने की प्रवृत्ति का विकास होता है। शैशवावस्था में, प्रारंभिक बाल्यावस्था में, उत्तर बाल्यावस्था में, किशोरावस्था में, आप उपरोक्त में से कोई नहीं या उपरोक्त में से एक से अधिक। तो यहाँ देखा जाए तो किशोरावस्था में जो है बालकों में समकक्ष मित्रों एवं समूहों के साथ समायोजन करने की प्रवृत्ति का विकास होता है। किसमें? आपको किशोरावस्था में होता है। क्लियर है? चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ जल्दी ही डे इंटरवल में। क्लियर है? और मैं अगले दिन प्रयास कर रहा हूं कि आपके लिए जीएस का महत्वपूर्ण अंक लेके आऊं। तो यूं ही अपना साथ बनाए रखिए। यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए, क्योंकि लाइक जो है इस वीडियो को आगे तक पहुंचाने में कारगर होता है और महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, लोगों तक ज़्यादा पहुंचता है, इसकी रीच बढ़ती है। पसंद आया तो ज़रूर लाइक कीजिए, नहीं पसंद आया तो क्यों नहीं पसंद आया, कहाँ कमी है, इसको ज़रूर आप चाहें तो उजागर कर सकते हैं। मैं प्रयास करूँगा उन सब चीज़ों को रेक्टिफाई करने के लिए। चलिए मिलते हैं जल्दी ही नए वीडियो के साथ। अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए यदि आपको कंटेंट पसंद आ रहा हो तो। मैं आपको आश्वस्त करता हूं कि आने वाले दिनों में सारे सिलेबस को मैं पूरा करूंगा और आपको कहीं दूसरी जगह जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इसी के साथ आज के लिए इतना ही, जल्दी मिलते हैं। धन्यवाद, जय हिंद।